जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम वर्मा स्वागत करता हूं आपका Sharma coaching classes में। दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल से जो भी हमारे नए दर्शक नहीं जुड़े हैं, Sharma coaching classes के यूट्यूब चैनल से फटाफट जुड़ जाइए। यूट्यूब चैनल से जुड़ने के बाद दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको यूट्यूब पे हमारे जो भी वीडियोस अपलोड होते हैं उनकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके मोबाइल हैंडसेट पर आसानी से प्राप्त हो जाए। आप हमें अन्य माध्यमों से फॉलो करने के लिए दोस्तों हमारा Telegram channel Sharma coaching classes पे ज्वाइन हो जाइए और इस पर आप हम आपको लेटेस्ट वीडियो, पीडीएफ नोट्स और जो भी प्रकार के हमारे ग्रुप्स की इंक्वायरी होगी इस पर हम आप अपलोड करते रहते हैं और इससे आपको हमारी हर प्रकार की जानकारी प्राप्त होती रहेगी। कोई भी डाउट रहता है दोस्तों उस डाउट को भी आप उस पर क्लियर कर सकते हैं। हमारी इंस्टाग्राम आईडी पे भी दोस्तों आप हमें फॉलो कर सकते हैं, या आप हमारे direct YouTube channel WhatsApp users आप हमारे यूट्यूब चैनल्स पर 8839470415 पे कांटेक्ट करके डेली आप हमसे लिंक हो सकते हैं तुरंत डायरेक्ट टू डायरेक्ट। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों आज हमारा सब्जेक्ट है हिंदी का। हिंदी जो हमारे cg psc के एग्ज़ाम वगैरह में पूछे जाते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों जिसका आज हम स्टार्टिंग करने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा हिंदी का होता है टॉपिक वर्ण विचार। क्या होता है दोस्तों, किसी भी यदि हम हिंदी के ग्रामर्स का स्टार्टिंग करते हैं तो उसका सबसे पहले वर्ण पढ़ते हैं। वर्ण क्या है इस चीज़ को समझते हैं। वर्ण किसे कहते हैं, पहला क्वेश्चन दिया है। वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसे टुकड़े या खंड में ना किया जा सके। टुकड़े या खंड मतलब दोस्तों अलग अलग खंडों में अलग अलग विभागों में विभाजित ना किया जा सके उसे वर्ण कहते हैं। जैसे उदाहरण एग्जाम्पल में बताना चाहूंगा, आ ई का खा चा झा आदि वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण जो है भाषा की सबसे छोटी इकाई है। ठीक है, नेक्स्ट, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों, वर्ण के बारे में जाना। अब वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के वर्ण होते हैं, एक स्वर और दूसरा व्यंजन। ठीक है, नेक्स्ट, वर्ण किसे कहते हैं? वर्णों के क्रमबद्ध समूह को ही वर्णमाला कहा जाता है। वर्णमाला किसे कहा जाता है? उसका क्रमबद्ध समूह, मतलब लाइन से सीक्वेंस वाइज जब आते हैं तो उसे समूह को वर्णमाला कहा जाता है। वर्णमाला में दोस्तों हमारा क्या क्या आता है? आ, ई, उ, ऋषि, ए, औ, अंग, आहा। ग्यारह स्वर होते हैं, तो दो आयोगवाह होते हैं। ठीक है, दो आयोगवाह होते हैं। नेक्स्ट, 25 स्पर्श व्यंजन होते हैं। आप जानते होंगे दोस्तों व्यंजन किसे कहते हैं, स्वर किसे कहते हैं। का से लेके माँ तक का जो दिया है वो हमारा स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आता है। 25 स्पर्श व्यंजन होते हैं। चलिए दोस्तों और भी जानकारी मैं आपको देते जा रहा हूँ। या, रा, ला, वा, ये क्या होते हैं दोस्तों? चार अंत स्थ व्यंजन होते हैं। क्या होते हैं? चार अंत स्थ व्यंजन। चार उष्म व्यंजन होते हैं।
क्षत्रिय, त्रा, क्या, श्रा, चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आता है। और कुल इस प्रकार वर्णों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? 52 वर्णों की संख्या होती है। हिंदी वर्णमाला में कुल बावन वर्ण हैं, जिनमें 11 स्वर और 33 व्यंजन हैं। ध्यान दीजिएगा, 11 स्वर और 33 व्यंजन होते हैं। ओके, अब दोस्तों आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, स्वर किसे कहते हैं? हाउ टू एक्सप्लेन स्वर। स्वर किसे कहते हैं? जिन ध्वनियों या वर्णों के उच्चारण में अन्य वर्णों की सहायता ना लेनी पड़े उसे स्वर कहते हैं। जैसे आप किसी वर्ण को उच्चारित करते हैं दोस्तों, उसमें आपको किसी और शब्द का या किसी और वर्ण की सहारा ना लेना पड़े ना, उसे स्वर कहते हैं। जैसे आ, ई, उ, ये सीधे सीधे स्वर हैं। ओके, हिंदी वर्णमाला में ग्यारह स्वर हैं, इस चीज के बारे में हमने जाना। स्वर तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के स्वर होते हैं। ठीक है, ह्रस्व स्वर में क्या क्या आता है? जिन स्वरों के उच्चारण में कम से कम समय लगे उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। बहुत कम से कम समय में हम उसे बोल सके उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। ठीक है, एक मात्रा लगे, समय लगे उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। उदाहरण आ, ई, उ और ऋषि, चार ह्रस्व स्वर है जिन्हें मूल स्वर के भी नाम से जाना जा सकता है। ओके, नेक्स्ट है दीर्घ स्वर जो है हमारा, जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दुगना समय लगे, ह्रस्व स्वर से दुगना समय लगे वो क्यों हो जाते हैं? दीर्घ स्वर। दीर्घ मतलब बड़े। ओके, जिन स्वरों के उच्चारण में दो मात्रा का समय लगे उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। आ, ई, उ, ए, औ, औ। ठीक है, हिंदी में कुल सात स्वर हैं जिनका उच्चारण दीर्घ रूप में होता है। कितने, कैसे उच्चारण होता है दोस्तों? दीर्घ रूप में उच्चारण होता है इनका। तीसरा हम स्वर का भेद पढ़ रहे थे प्लुत स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर तीन गुना अधिक समय लगता है, ह्रस्व स्वर के तीन गुना अधिक समय लगता है। पहले पहला एक तो सीधा था, दूसरा आया दुगना समय, और अब आ रहा है तीसरा सुने तो उसे प्लुत स्वर कहते हैं। ठीक है, तीन मात्रा का समय लगे उसे क्या कहते हैं? प्लुत स्वर। ओम, हे राम, ये इन्हें त्रिमासिक स्वर भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अभी हमने जाना स्वर कितने प्रकार के होते हैं, उनके प्रकार आ, ई, उ, ऋषि, आ, ई, उ, ए, औ, ये हमारे दूसरा प्रकार। तीसरा प्रकार ये क्या किसमें आता है? हास्य स्वर, दूसरा आता है दीर्घ स्वर और तीसरा आता है प्लुत स्वर। ठीक है, कुल टोटल कितने हो जाते हैं? ग्यारह। कितने स्वर हो जाते हैं दोस्तों? ग्यारह। ठीक है, आज हम वर्णमाला के बारे में बात करें दोस्तों, वर्णों से रिलेटेड जितने भी प्रकार के क्वेश्चंस हैं हम आपके सामने प्रस्तुत किए हैं। क्वेश्चन, आयोगवाह किसे कहते हैं? आयोगवाह एक तो वर्ड आया होगा दोस्तों, ये क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। हिंदी वर्णमाला में आ तथा अंगा को आयोगवाह की संज्ञा दी जाती है। इन्हें स्वरों के साथ रखा गया है, किंतु स्वतंत्र गति ना होने के कारण इन्हें स्वर नहीं माना जाता है। इनकी जो गति है स्वतंत्र नहीं है, इसलिए इन्हें स्वर नहीं माना जाता। स्वरों के साथ प्रयुक्त होने के कारण यह व्यंजन की श्रेणी में नहीं आते हैं। प्रयुक्त तो है लेकिन यह व्यंजनों की श्रेणी में नहीं आते। स्वरों तथा व्यंजनों में किसी के साथ उपयोग ना होने के कारण बावजूद ये ध्वनि वहन करते हैं, केवल ध्वनि के साथ फ्लक आते हैं और कुछ नहीं आते हैं, तो इसलिए इन्हें अयोगवाह कहा जाता है। न ये व्यंजन है ना तो ये स्वर है। ठीक है, स्वर की मात्राएं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, स्वर की मात्राएं क्या है? स्वर जब व्यंजन के साथ मिलते हैं तो उनका रूप बदल जाता है। इस बदले हुए रूप को मात्रा कह, कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मात्रा कहा जाता है। जब व्यंजनों के साथ स्वर का अटैचमेंट हो जाता है दोस्तों तो इस बदल जाता है उनका रूप, यानी कि हम किसी भी शब्द के साथ मात्रा लगा देते हैं तो उनका नाम या उनका रूप बदल जाता है, तो ऐसे बदले हुए शब्द को मात्राएं कहते हैं। ठीक है, आ के अतिरिक्त शेष स्वरों को जब व्यंजनों के साथ प्रयुक्त किया जाता है तो उनकी मात्राएं लगी होती हैं। आ की मात्रा नहीं होती है, छोटे आ की मात्रा जो होती है नहीं होती है, उसके लिए हलत को लगाकर दिखाया जाता है। देखिए दोस्तों, हलत लगाकर एग्जाम्पल में दिया गया, दिखाया गया है, कह, का, ख, खा। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों, स्वर की मात्राएं, स्वर, मात्राएं और शब्दों का प्रयोग। आ, आ की मात्रा माता, ई, ई की छोटी की मात्रा दिन, बड़े की मात्रा जीत। इस प्रकार से दोस्तों ऊ की मात्रा में कुछ, बड़े ऊ की मात्रा में फूल, ऋषि की मात्रा में कृषक, कृषक, ए की मात्रा में खेल, बड़े ए की मात्रा में बैल और ओ की मात्रा में कोमल और औ की मात्रा में औरत। इस प्रकार से दोस्तों ये स्वरों का बताया गया है मात्राओं के बारे में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, अनुखार से अनुसिक में क्या अंतर है? अनुस्वार क्या है? जब वर्णों का उच्चारण केवल नासिक से हो, नासिका से हो, मतलब नाक से हो केवल उच्चारण, ऐसे में हिंदी अंग प्रत्येक वर्ग, कर, कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग तथा पवर्ग पंचम वर्ण के अनुसार होता है। उदाहरण है चंचल, अंक, रंक, पंख, गंगा आदि।
ठीक है, नेक्स्ट है हमारा अनुनासिक। जब वर्ण का उच्चारण नासिका एवं मुखों दोनों के समान रूप से हो उन्हें क्या कहते हैं दोस्तों? अनुनासिक कहते हैं। उदाहरण है पांच, कांच, आंख आदि। अभी हमने जान लिया है दोस्तों कि स्वर किसे कहते हैं। अब हमारा दूसरा रूप आता है व्यंजन किसे कहते हैं, तो यह कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है, जिन वर्णों का उच्चारण स्वर की सहायता से होता है, जिन वर्णों का उच्चारण स्वर की सहायता से होता है उन्हें क्या कहते हैं? वर्ण व्यंजन कहते हैं दोस्तों, है ना। हिंदी वर्ण माला में व्यंजनों की कुल संख्या कितनी है? तैंतीस है टोटल। व्यंजन तीन प्रकार के होते हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। तीन प्रकार के व्यंजन पाए जाते हैं दोस्तों। पहला स्पर्श व्यंजन में क्या क्या आता है? स्पर्श व्यंजन में आता है हमारा जिन व्यंजनों के वर्णों के उच्चारण में खास वायु मुख के अलग अलग भागों को स्पर्श करती है। श्वास जो है वायु के मुख के अलग अलग भागों को स्पर्श करती है, इन भागों को इन्हें स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। ओके, हिंदी वर्णमाला में इनकी कुल संख्या कितनी है? चौबीस है। कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग और पवर्ग। ठीक है, अंतःस्थ शब्द का अर्थ क्या है? मध्य और बीच में स्थित होते हैं, मध्य और बीच में स्थित होते हैं अंतस्थ व्यंजन। हिंदी वर्णमाला में कुछ व्यंजन और स्वर व्यंजन के मध्य स्थित होते हैं, इन्हें अंतःस्थ व्यंजन कहा जाता है। इनकी संख्या कितनी है? चार है दोस्तों, या, र, ल, व। ओके, ठीक है दोस्तों, आज का हमारा हिंदी का टॉपिक यहीं कवर होता है। आज का हमारा पहला टॉपिक वर्णमाला यहीं कंप्लीट होता है दोस्तों। और भी आगे हिंदी के टॉपिक आपके लिए लेते आऊँगा। जब तक के लिए जय हिंद।